हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं Chikkad Chole यानी कि Pindi Chole. यूँ तो Pindi Chole हर पार्टियों की शान है और इसके बगैर कोई भी पार्टी अधूरा है। और आज हम जानेंगे क्यों कहते हैं हम इसे Chikkad Chole और देखते हैं इसे बनाने की हलवाइयों वाली रेसिपी। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। तो हमें चाहिए Chikkad Chole बनाने के लिए सबसे पहले थोड़े से काला नमक, अजवाइन, आमचूर पाउडर, चाय पत्ती, इमली के पल्प, नींबू, भुने हुए जीरा पाउडर, जिंजर गार्लिक पेस्ट यानी अदरक लहसुन का पेस्ट, कश्मीरी लाल मिर्च, जीरा साबुत, छोले मसाला, हींग, लौंग, इलायची, दालचीनी, दगड़ फूल और तेज़पत्ता। इसके बाद हमें चाहिए होगा हरी मिर्च, अदरक के जुलियंस, धनिया पत्ती, कसूरी मेथी, पुदीना के पत्ते, देसी घी और उबले chole जो रात भर भिगो के रखे हैं, उबले हुए aloo, कटे हुए प्याज, कटे टमाटर, रिफाइंड तेल, पानी, मीठा सोडा और नमक। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाने की विधि देखते हैं। तो सबसे पहले हम एक पोटली में या फिर इस टाइप के कोई जालीदार बर्तन में हम डाल देंगे चाय पत्ती, थोड़ा सा क्रश करके इलायची, दालचीनी और लौंग। ज़रूरी है कि ये हम chole में डायरेक्ट ना डाल दें, वरना आपके chole और चाय पत्ती पूरे साथ में मिक्स हो जाएंगे। तो एक कुकर में हम डाल लेते हैं chole जो हमने सात से आठ घंटे भिगो के रखे हैं, यानी ओवरनाइट भिगो के रखा है। इसमें हमने अब ऐड करने जाना है थोड़ा सा पानी, पर पानी बहुत ज़्यादा ना रखे। और इसके बाद हम इसमें वो पोटली या फिर वो जो छोटे से बर्तन में हमने रखा है अपना चाय पत्ती और गरम मसाले का मिश्रण, वो ऐड कर दिया है। अब मैं इसमें ऐड करने जा रहा हूँ थोड़ा सा मीठा सोडा यानी बेकिंग सोडा, जो कि बहुत ज़रूरी है chole गलाने के लिए, और इससे ही आएगा हलवाइयों जैसा टेस्ट। और बेकिंग सोडा किसी भी खाने में डालने से कुछ हानि नहीं होती है, वो आपके chole को गलने में हेल्प करेगा। इसके बाद हम इसमें डाल रहे हैं थोड़े पुदीने के पत्ते, इससे एक बहुत रिफ्रेशिंग फ्लेवर आएगा।
और अब इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा सॉल्ट। ज़रूरी है कि सोडा डाल के आप इस पानी को अल्कलाइन बना लें। नमक मैंने ले लिया है अराउंड वन टीस्पून और अब हम उसे पाँच से छः सीटी के लिए बॉईल होने के लिए रख देंगे। नेक्स्ट अब हम एक लोहे की कढ़ाई में डालेंगे रिफाइन ऑयल और यहाँ हम बनाने जा रहे हैं आलू। ये जो पूरा रेसिपी मैं बताने जा रहा हूँ, ये दो से तीन परसेंट के छोले के लिए सफिशेंट होना चाहिए। आप अपने मेजरमेंट्स अनुसार बढ़ा सकते हैं। तो तेल हल्का गर्म हो जाए, इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा salt, around half tablespoon. अगर आप गरम तेल में नमक डाल के फिर उसके बाद उसमें आलू डालें तो आलू आपका कढ़ाई में चिपकेगा नहीं। तो ये था आपका नुस्खा ऑफ द डे. तो अब हम आलू को नमक और तेल में लाल कर लेंगे। आलू को लाल होने में मीडियम फ्लेम पे अराउंड पाँच से छः मिनट लगेंगे। पाँच से छः मिनट के बाद जब आपके आलू लाल हो जाएं, इसे किसी भी मिक्सिंग बोल में निकाल लें। तो जब आप छोले खाते हैं स्ट्रीट साइड तो आपने नोटिस किया होगा उसके साथ हमें ये आलू कॉम्प्लीमेंट्री हमेशा मिलते ही मिलते हैं, जो एक सोने पे सुहागा हो जाता है। तो ये वही आलू हैं, इसका मैं आपको रेसिपी बताता हूँ। तो ये आलू को हमने कर लिया है फ्राई। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च और थोड़ा सा डालेंगे अमचूर, हाफ अ टीस्पून काफ़ी होगा। नेक्स्ट अब इसमें हम थोड़ा सा डालने जा रहे हैं काला नमक और लास्ट में भुना हुआ जीरा पाउडर। अब इसे हम कर लेंगे मिक्स और इस पे डाल देंगे थोड़ा सा कटा हुआ चॉप किया हुआ धनिया की पत्ती। तो देखिए कितना सिंपल है ना ये आलू बनाना। आलू आपके रेडी हैं, इसे आप अलग रख दें। ये लास्ट में हमारे छोले के ऊपर सर्व करने के काम आएगा। अब हम एक उसी वाले आलू जिसमें हमने बनाया था कढ़ाई में डाल रहे हैं थोड़ा सा और तेल। याद रखें इस कढ़ाई में ऑलरेडी थोड़ा सा नमक है, तो नेक्स्ट टाइम जब आप नमक ऐड करेंगे अपने छोले में तो हल्का सा कम ऐड करें।
तो तेल जब गर्म हो जाए, अब हम इसमें डालेंगे एक तेज पत्ता यानी कि बे लीफ। तेज पत्ते के बाद हम इसमें डालेंगे दगड़ का फूल यानी कि पत्थर के फूल, ये ऑप्शनल है। और अब हम इसमें डालेंगे जीरा। नेक्स्ट इसमें हम डालेंगे चॉप किए हुए प्याज और इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। और इसमें अब इसके बाद हम डाल देंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट यानी अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इसे हम अच्छे से गोल्डन फ्राई कर लेंगे। इसे फ्राई होने में अराउंड चार से पाँच मिनट लगेगा। अगर आपके प्याज बहुत ज़्यादा हैं तो आपको थोड़ा ज़्यादा टाइम लग सकता है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे चॉप किए हुए टमाटर, या फिर आप टमाटर का प्यूरी भी डाल सकते हैं। मैं चॉप करके यूजुअली सब्जियों में डालता हूँ टमाटर और उसके बाद उसे स्टॉम्प कर देता हूँ। मैंने इसमें पहले हींग डालना मिस कर दिया था तो मैं अभी से ऐड कर दे रहा हूँ। It's never too late, but हींग डालना ज़रूरी है। chole यूजुअली खुद में एक गरिष्ठ डिश होता है तो हींग ज़रूर ऐड करें, डाइजेशन के लिए अच्छा होता है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा सॉल्ट। याद रखें पहले कढ़ाई में थोड़ी सी नमक थी तो अकॉर्डिंगली हमने नमक जितनी ज़रूरत है उससे थोड़ा कम डाला, बिकॉज़ हमारे chole में भी ऑलरेडी उबलते वक्त नमक डले हुए हैं। तो अब इसे हम फ्राई कर लेते हैं और जब टमाटर अच्छे से गल जाए तो हम एक वेजिटेबल स्टॉम्पर की मदद से इसे अच्छे से पीस लेंगे। अगर आप टमाटो प्यूरी ऐड करते हैं चॉप्ड टमाटो की जगह तो ये स्टेप आप स्किप कर सकते हैं। मैं आपको बता रहा था कि हम चिक्कड़ छोलों को Chikkad Chole क्यों कहते हैं। बेसिकली चिक्कड़ का मतलब पंजाबी में होता है कीचड़, तो ये chole का कलर आता है कीचड़ जैसा और इसका टेक्सचर भी होता है थोड़ा मशी, तो इसलिए हम इसे कहते हैं Chikkad Chole. तो देखिए पाँच से छः सीटियों में हमारी chole कैसे अच्छे से गल चुके हैं और हमने उसे ऐड कर दिया है अपनी कढ़ाई में, जिसमें हमने अपने प्याज टमाटर के मसाले को फ्राई कर लिया था।
अब इसमें हम ऐड करते हैं थोड़ा सा इमली का पल्प। आजकल बाज़ार में बहुत रेडिली इमली का पल्प मिल जाता है, तो इमली भिगोना नहीं पड़ता। अगर आपके पास रेडी टू यूज़ पल्प नहीं है तो आप इमली को पानी में भिगो के फिर उसका पानी यूज़ कर सकते हैं। और अब मैं इसमें मिलाने जा रहा हूँ छोले मसाला। छोले मसाले यूँ तो आप मार्केट से भी ला सकते हैं, या फिर आप जीरा, लाल मिर्च और धनिया के को पीस कर और साथ में अनारदाना को पीस कर और उसमें थोड़े से लौंग और थोड़ा सा काली मिर्च डालकर खुद से भी ये पाउडर बना सकते हैं। धनिया इस धनिया की मात्रा इसमें थोड़ी ज़्यादा होती है, इससे आपकी जो भी ग्रेवी होती है वो थोड़ी गाढ़ी हो जाती है। नेक्स्ट अब हम उस पर लगाएंगे तड़का। तो तड़का लगाने के लिए मैंने एक छोटा बर्तन ले लिया है। इसमें हम डाल रहे हैं देसी घी। देसी घी से आपके छोले में बहुत ही अच्छा एक रिच टेस्ट आएगा। जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, कोई भी खाना को डिलीशियस बनाना है तो उसमें आपको फैट तो ऐड करना ही पड़ेगा। तो हमने देसी घी का तड़का लगाया है। अब इसके ऊपर हमने थोड़े डाले हैं अदरक के लच्छे और अजवाइन। अजवाइन मैंने एक चुटकी बराबर यानी हाफ अ टी स्पून करीब लिया है। नेक्स्ट इसमें मैं डालूँगा कसूरी मेथी। आप कभी भी कसूरी मेथी किसी भी डिश में डालने जाएं तो उसे हाथों से थोड़ा सा क्रश कर ले, यानी कि मसल ले, तो इससे आपका कसूरी मेथी एक्टिवेट हो जाता है और उसका फ्लेवर्स और उभर के आता है। इसके बाद मैं इसमें डालता हूँ स्लिट किए हुए हरी मिर्च। हरी मिर्च को मैंने बीज से स्लिट कर दिया था। अगर आप तीखा कम खाते हैं तो आप उसके बीज भी निकाल सकते हैं। तो हमारे छोले ऑलमोस्ट रेडी हैं। अब हम इस पे लगाने जा रहे हैं तड़का। ये घी, अदरक और कसूरी मेथी, मिर्च और अजवाइन का। ऊपर से देसी घी का आप तड़का लगाएंगे तो आपके छोले में एक अच्छा शाइन भी आएगा। तो देखिए आपके छोले रेडी हैं। छोले हमारे प्रोटीन, कैल्शियम और पोटेशियम के कंटेंट में हाई होते हैं, तो ये डिश ओवरऑल एक हेल्दी डिश भी है। हाँ, इसके साथ आप भटूरे खाते हैं ज़रूर, जो कि मैदा से बना होता है, या फिर ब्रेड या कुलचा खाते हैं जो मैदा से बना होता है। बट छोले खुद में एक हेल्दी डिश है। इसमें बहुत ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं होता और ये लोहे की कढ़ाई में बनाया जाता है, तो इसके कारण आपके डिश में आयरन का भी कंटेंट हाई हो जाता है।
तो हमारे chole रेडी हैं। इस हमने एक सर्विंग प्लेट में निकाल लिया है। अब इसमें साइड में हम सजा लेंगे वो आलू जो हमने शुरू में फ्राई करके रखे थे। तो आलू को इस तरह से मैंने साइड में सजा लिया है। अब इसके ऊपर हम थोड़े से चॉप किए हुए धनिया पत्ती छिड़क देते हैं। धनिया पत्ती से किसी भी डिश में बहुत अच्छी फ्रेशनेस आ जाती है। तो धनिया पत्ती छिड़क देने के बाद हमने जो लेमन के wedges काट के रखे हैं वो इसके ऊपर रख देते हैं। तो जिसे खट्टा अगर थोड़ा कम लगे तो वो अपने छोलों पे निचोड़ सकता है, अगर ज़्यादा लगे तो वो ये स्टेप अवॉइड कर सकते हैं। तो हमारे chole रेडी हो गए हैं और इसे हम एंजॉय करेंगे भटूरों के साथ। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट में हमें बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आपको अगर हमारे चैनल्स के नोटिफिकेशन चाहिए तो बेल आइकॉन पर प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you, see you soon, bye.